तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार फिर माइनक्राफ्ट की ओपी ट्रिक में। और आज मैं आपके लिए बनाने वाला हूँ एक नया और कमाल का बेडरॉक एडिशन में और जावा एडिशन के लिए एक नया डुप्लीकेट ग्लिच। जी हाँ, आज मैं आपको बताऊंगा एक डायमंड और इन्फानाइट डायमंड सोर्स। जी हाँ, आज मैं आपके लिए बनाने वाला हूँ इन्फानाइट डायमंड डुप्लीकेट ग्लिच। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको एक एरिया ढूंढना है। सबसे पहले इस तरह का आपको एक एरिया चाहिए। आपको इस तरह का एक एरिया जो है बना लेना है। आपको तीन ब्लॉक ऊपर जाना है, थ्री ब्लॉक ऊपर जाइए। उसके बाद यहाँ पे आपको एक पिस्टन लगाना है। इस तरह से आपको एक पिस्टन लगाना है। पिस्टन लगाने के बाद पिस्टन के आगे आपको लगाना है एक स्लाइम, इस तरह से आपको नीचे से। अब आपको यहाँ पे ऊपर जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑब्जर्वर इस तरह से नीचे से लगा देना है। तो आपको इस तरह से एक ऑब्जर्वर लगाना है। आप एक ऑब्जर्वर लगा दीजिएगा। ऑब्जर्वर लगने के बाद अब आपको एक और यहाँ पे पिस्टन लेना है, उसे इस तरह से ऊपर आपको इस तरह से लगाना है। उसके बाद आपको इसके पीछे जाना है। पीछे से आपको एक डिस्पेंसर जो है यहाँ पे इस तरह से साइड पे आपको एक और ऑब्जर्वर लगा देना है। आप एक ऑब्जर्वर लगा दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ब्लॉक इस तरह से प्लेस कर देना है। प्लेस होने के बाद यहाँ से आपको अब कवर करना है इस तरह से, और उसी के साथ आपको यहाँ से भी एक एक ब्लॉक ऊपर आ जाना है और इसे आपको इस तरह से कवर करना है। तो आप लोग कोई भी गलती बिल्कुल भी मत करना। आपको इस तरह से पूरा इसे कवर करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे इस तरह से कवर कर लेना है। तो आपको इस तरह से पूरा इसे कवरिंग कर लेना है। कवरिंग होने के बाद ये वाले जो ब्लॉक है आपको यहाँ पे तोड़ने, यहाँ पे आपको एक चेस्ट रखनी है। चेस्ट रखने के बाद आपको इस तरह से ये जो ब्लॉक है इन सभी को आपको माइन करना है और यहाँ पे आपको लगाने हैं हॉपर। तो यहाँ पे आपको हॉपर इस तरह से कनेक्ट करने, आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए और हॉपर का जो है कनेक्शन कर दीजिएगा। इस तरह से आपको जो है पूरे में हॉपर का जो है कनेक्शन कर देना है। उसी के साथ आपको इसे इस तरह से कवर भी करना है। आपको इस तरह से स्टेप बाय स्टेप इसे पूरा कवर करना होगा। ओके, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक ब्लॉक की एरिया आपको छोड़ना है ताकि हम इसके अंदर जा सकें। अब आपको इसके अंदर जाना है। अंदर जाकर आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आपको एक ब्लॉक लेना है, डायमंड ब्लॉक, उसे आपको यहाँ पे नीचे लगाना है इस तरह से।
नीचे लगाइए। उसके बाद आपको यहाँ पे डेड कोरल लेना है। यहाँ पे डेड कोरल मेरे पास है, उसे आपको लेना है। उसे आपको इस ऊपर वाले यहाँ पे इस लगाना है और यहाँ नीचे आपको इस तरह से लगाना है। आप इस तरह से दोनों तरफ लगा दीजिएगा। लगाने के बाद अब आपको यहाँ पे रेज डस्ट लेनी है और रेज डस्ट को आपको यहाँ से लेके इस तरह से आपको कनेक्ट करनी है और यहाँ तक आपको इस पिस्टन तक जो है रेज डस्ट लेके आनी है। इस तरह से आपको इसे कनेक्ट भी करना है, याद रहेगा इस, इस तरह से। तो आपको इस तरह से पूरा इसे बना लेना है। बनने के बाद अब आपको वाटर लेना है और वाटर को यहाँ पे इस कॉर्नर पे और इस कॉर्नर पे आपको डालना है। अब आपकी मशीन पूरी तरह से रेडी है। अब सिर्फ आपको यहाँ पे इसे कवर करना है। सॉरी दोस्तों, तो यहाँ से हमें इसे कवर करना है, तो हम यहाँ से इसे पूरा कवर कर लेते हैं। कवर होने के बाद अब सिर्फ आपको इस मशीन को एक्टिव करना है। तो अब आपको बस ये लीवर एक्टिव करना है और इसके लिए आपको यहाँ पे लीवर यहाँ पे लगाना है और लीवर को जैसे ही आप एक्टिव करोगे मशीन इस तरह से वर्क करेगी। आप लोग देख सकते हो आगे पीछे होना शुरू हो जाएंगी और ढेर सारी जो है आपको यहाँ पे मिलना शुरू हो जाएंगे अनलिमिटेड डायमंड और। जी हाँ, आपको यहाँ पे अनलिमिटेड डायमंड और मिलेंगे और जिन्हें आप माइन करके ढेर सारे जो है डायमंड ले सकते हो। तो यहाँ पे देखिए चेस यहाँ पे ओपन हो चुकी है, तो यहाँ पे ये काम नहीं कर रहा है, तो मुझे थोड़ा सा, तो यहाँ पे आपको अनलिमिटेड और मिलेंगे और जो डुप्लीकेट होना शुरू हो जाएंगे। जी हाँ, अनलिमिटेड डुप्लीकेटर ग्लिच की मदद से आप ढेर सारे जो है डायमंड और को आप डुप्लीकेट कर सकते हो और ढेर सारे आपको यहाँ पे अनलिमिटेड इंफानाइट आपको डायमंड और मिलेंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।